आगरा में फुट्वियर कॉन्क्लेव का आयोजन 16 और 17 सितंबर को होटल हॉलिडे इन में होगा। कॉन्क्लेव का स्लोगन शोकेस ओन अफ इंडियन फुट्वियर इंडस्ट्री रखा गया है। आयोजन में भारती ये जूता उद्ध्योग के व्यापक स्वरुप देने के लिए बौधिक चर्चा होगी। कई इप्रदेशों के प्रतिनिधी इसमें शामिल होंगे। शनिवार को होटल फेरफील्ड बाई मैरियट में आयोजित कार्यक्रम में एफमिक अध्यक्ष पूरण डावर ने मंच से कॉन्क्लेव की घोशना की। ये आयोजन फ्रेटरिटी ओन अफ आग्रा, फुट्वियर, मैनुफाक्ट्वियर, मैनुफाक्ट्वियर, मैनुफाक यानि प्रिपरेशन, प्रोडक्षन, प्रोजेक्षन पर केंद्रित रहेगा, जूता उद्योग के प्रोटसाहन और वर्तमान पर इद्रिश्य में चुनोतियों पर मंधन होगा, आग्रा के लेदर फुट्वियर को मिले बौधिक संपदा अधिकार, जी आई को किस प्रकार मार्केटिंग टूल के रूप में इस्तिमाल करें, इस पर भी विशेशज्य व्याख्यान देंगे इंडिया की जो इकनोनी है, उसमें एक बहुत बड़ा मैतो रखती है, एंप्लॉइमेंट की दस्टी से भी और फोरेन एक्षेंज अर्मिंग की दस्टी से भी, तो इन संभावनाओं को देखते हुए, कि हमारी इंडिस्टी का रोल क्या हो, आग्रा का रोल उसमें बहुत म इंडिया की जानी है, कि आग्रा को एक बुट्लियर कैपिटल ऑफ दा वर्ड के रूपे कैसे स्थाफिक करना है, अब नो मोर चाहिए, इंडिया कैसे बढ़ना है, और हमारे जो अपना प्रोड़क्ट जो है, लोकल पर लोकल में हमनें आगे कैसे बढ़ना है, इन सारी ची प्रोड़क्ते का जो एक तरह से खोज जो हुई, वो आग्रा से हुई, नहीं सबसे पहले जूता है, इंडियोस्तान में आग्रा से बना है, चंड़े का जूता है, पहले लगड़ी के ख़ड़ा हुए, तो उसके बाद में आग्रा से शुरुआता हुए, यह बहुत प्रोड़ी आग्रा को, उसको मार्केटिंग तूड के रूप में कैसे प्रयोक किया जाए, इन सब्पन होना नम करने जा रहे हैं, सोड़े सकते हैं, सितम्बर को इस दो दिवसी हैं, अपने कोंगले में, और मुझे रगता है, कि डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट जब एक चाहते ही कि जो प्रोड़क्ट एक्सपोर्ट में बनता है, वही इस सब्सक्राइब हो, और कोई भी वेक्ति, कोई भी प्रोड़क्ट है, हमारे जो इंदिन कंग्यूमर है, उनको भी अच्छी गुनवत का वाला जुदा मिले, और एक प्रोड़क्ट ऐसा है कि कोई भी मिल भी मिल्यार के बेस को बढ़ाना बहुत है, अभी हमारा शेयर जो है, बन माकेट में मातर 3% है, 97% अभी हमारी प्रेट में है, जब तक बेस नहीं बढ़ेगा, वो ही अगर दस एक्सपोर्टर नहीं बढ़ेंगे, जब तक हम इसको अपने शेयर को आगे बढ़ा सकते हैं, शेयर को आगे बढ़ाना है इस तरह के बहुत सारे मोमेंग जो है इस सोरे सेतरे सेतंबर को लिए जाने वाले हैं और मुझे लगता है कि हमारा जो वारे जो ग्लोबल खक्री बनने वाला है उसमें आगरा की बड़ी फूर्ट अगरा में होने जा रहा है एफ मेक और एफ मिलके कर रही है इसके अंदर हम जो भी मार्केटिंग की स्ट्राटीजी जो नई आज की रेट में वर्ल्ड ने अपना हुई है जो इअगरा जोटेष यह डागी बीन हगे है उसको हम समझाने के कोशिश करेंगे एफ माध के बार में हैब यह बहुद अणक्टुजशन करें आऊप एफ मिचुोलेटीcket करें जिससे कि आगरा का प्रोड़क्ट एक बहुत अच्छे लेवल पर आ सके है, आगरा एक फुटवेर हब बनना चाहिए देश के लिए, आज की रेट में आप किसी भी और चीज की बात करते हो तो वो पंजामे साब स्वेटर का बनता लोग दो ध्याना के लिए, लेकिन जूता ऑगरा से हुआ था और स्कैटर हो गया, रेस्ट पार्ट व कंट्री के लिएर और के सारी फिर से आगरा के अनदर भी आना चाहिए, और जब धी जूते का नाम आए तो आगरा का नाम उसके साथ जुड़किया है, जूता आगरेगा जूता, पेठा आगरेगा बेठा, तो उस आइवन डाट तो हैपिन इनागरा, रहेगा कि एक तरीके से सम्मिट हो गई, सब की प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जाएगा, सब को सॉल्व करना है, अभी नहीं टेक्नलोजी किसी को पता नहीं है, टेक्नल करने के लिए सारे मिलके एक स्टेज पर बैटेंगे, तो सारी चीजें जोड़के बैटेंगे, तो नई से नई चीजें, नई से नई टेक्नलोजी यहाँ पर निकल कर आएगी इसमें.